Salman Khan खुद इतने बड़े स्टार है, लेकिन उसके बावजूद क्या salman khan को अब अपने स्टारडम पर डाउट होने लगा है? क्या salman khan को अब ऐसा लगता है कि फिल्में उनके कंधों पर नहीं चलती है? क्या इसी कारण salman khan अपनी अपकमिंग film में स्टार पावर बढ़ा रहे हैं? salman khan आने वाले टाइम में टाइगर थ्री में नजर आने वाले हैं। टाइगर थ्री में उनके साथ film इंडस्ट्री की ए लिस्टर एक्ट्रेस, जिसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन अच्छा जाता है, अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है, कटरीना कैफ तो काम कर ही रही है, लेकिन उसके बावजूद इस film में शाहरुख khan भी काम कर रहे हैं और शाहरुख khan का इस film में एक कैमियो है। कहा जा रहा है कि शाहरुख शायद अपना पार्ट कंप्लीट भी कर चुके हैं, लेकिन अब टाइगर थ्री में एक और स्टार की एंट्री हो चुकी है और ये स्टार और कोई नहीं बल्कि ऋतिक रोशन है। सबसे बड़ी बात, टाइगर ऑलरेडी एक हिट फ्रेंचाइजी है। टाइगर को यशराज फिल्म्स बना रहा है, जो अपने आप में बड़ा प्रोडक्शन हाउस है। टाइगर में salman है, कटरीना है, इनकी अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है। फिर शाहरुख को लेकर भी बज़ बना हुआ है, तो शाहरुख की ऑडियंस भी डेफिनेटली इस film को देखेगी। अब ऋतिक को इस film में ऐड करने के पीछे का कारण समझ नहीं आ रहा है। क्या इस film के जरिए ये बताया जा रहा है कि शाहरुख और salman आने वाले समय में अपने स्टारडम की कमान जो है वो ऋतिक के हाथों में सौंपेंगे, यानी कि अगली जनरेशन के सबसे बड़े सुपरस्टार ऋतिक रोशन बनने जा रहे हैं? और या फिर इस बार यशराज भी रोहित शेट्टी वाला फॉर्मूला अपना रहा है। जिस तरह से हमने देखा कि सूर्यवंशी के एंड में अक्षय के अलावा ajay devgn और रणवीर सिंह की भी एंट्री हो जाती है और तीनों मिलकर क्लाइमैक्स में लड़ते हैं, क्या वैसा ही कुछ टाइगर में भी किया जा रहा है? क्या ये तीन हीरो का कंसेप्ट फिर से लाया जा रहा है? वेल, रीजन क्या है ये तो नहीं पता, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि जो salman khan खुद अपने आप में बड़े स्टार है और उन्हें किसी दूसरे स्टार की जरूरत नहीं, वो अपनी फिल्मों के लिए दूसरे स्टार्स के साथ इतनी स्क्रीन शेयर करने के लिए तैयार हो कैसे गए?